उसमें एक्सरसाइज में बस वही।
चलिए गुड मॉर्निंग। एक नई शुरुआत के साथ हम लोगों ने measure of central disper sorry measure of dispersion कर रहे थे। उसमें हमने दो टॉपिक कवर अप कर लिए हैं। एक आपका किया रेंज और एक आपका किया एम डी। रेंज और एम डी के बाद हम बात करते हैं आज नया टॉपिक, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे एस डी और क्यू डी की। तो आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक स्टार्ट होता है एस डी से, स्टैंडर्ड डेविएशंस। देखिए मैं बता दूं, जिस तरह से मीन जो है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है Central Tendency में, इसी तरह से मेजर ऑफ Dispersion के अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन सबसे ज्यादा यूजफुल है। जब मेजर ऑफ Dispersion की बात आती है तो स्टैंडर्ड डेविएशन सबसे ज्यादा यूजफुल है, सबसे ज्यादा काम आता है। जैसे Central Tendency में मेन होता है मीन, इसमें क्या होता है स्टैंडर्ड डेविएशन। तो हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन, एस डी। लिखिए कॉपी में एस डी। और एस डी का जो साइन होता है ना बेटा, ये थोड़ा सा अच्छा सा होता है, ऐसा साइन होता है, ये इसका साइन है एस डी का, ये एस डी का क्या होता है, साइन होता है। अब सबसे पहले एस डी की डेफिनेशन लेंगे, एस डी होता क्या चीज है। देखिए एस डी का मतलब होता है, अगर मैं आपको लिखवाऊं ये definition, standard deviation for a given set of observation is defined as the root mean square deviation when the deviation are taken from the arithmetic observation। बस यहां तक यह है स्टैंडर्ड डेविएशन की डेफिनेशन। इसको हम प्रैक्टिकली आपको सॉल्व करके बताएंगे क्या होती है। Thank you very much time पे आने के लिए आप लोगों का। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का हम लोग मीन स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब तो यहां से इसकी डेफिनेशन आपको लिखनी है कि स्टैंडर्ड डेविएशन होता क्या चीज है, ठीक है।
एक्चुअली मेरे पास ना एक टेस्ट की डेट आई है, उसके अकॉर्डिंग मुझे टेस्ट लेने हैं। जो मैनेजमेंट की डेट आई है वो डेट क्या है मैं बता देता हूँ एक बार आपको। मेरे पास जो टेस्ट की डेट आई है वो आई है एक मार्च, पंद्रह मार्च और उनतीस मार्च। ये तीन अगले महीने की तीन डेट आई है मेरे पास। इन डेट पे आपका maths का टेस्ट होगा, आपका शेड्यूल मिल जाएगा सभी, मतलब मैंने अपना डेट शीट आपको पहले बता दी, बाकी सब्जेक्ट की डेट शीट भी आपको मिल जाएगी। अब इस एक मार्च को क्या सिलेबस है, फिर पंद्रह मार्च को क्या सिलेबस है, फिर उनतीस मार्च को क्या सिलेबस है, ये हमें आपको बताना है फिलहाल।
ये तीन है, तीन तीन टेस्ट होंगे।
हाँ जी, एक महीने में।
बड़े बड़े होंगे।
अब बड़े और छोटे सिलेबस तो सब में आएगा।
मतलब तीन घंटे,
नहीं, तीन घंटे का कोई टेस्ट नहीं होता maths का, maths तो दो घंटे की होती है मैक्सिमम।
दो घंटे।
चलिए फिलहाल एस डी आपने लिख लिया बेटा। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब होता है कि भाई साहब for a given set of observation defined as the root mean square deviation when the deviation are taken from. Standard deviation हमेशा लिया जाता है किससे? अर्थमेटिक मीन से। एस डी में तो मीडियन का यूज भी नहीं करते, एस डी में मोड का यूज भी, केवल मीन, हर एक नंबर में से क्या घटाना है? मीन, फिर उसका स्क्वायर कर देना है। क्या कर देना है? उसका स्क्वायर करके रूट निकाल देना है। तो देखिए इसकी मैं आपको एस डी की बात करता हूं। कितने केस होते हैं बेटा? पहला कौन सा होता है?
इंडिविजुअल।
इंडिविजुअल, सबको पता है। एस डी भी आज तक का इतिहास है, इंडिविजुअल के अलावा ना तो डिस्क्रीट में आया ना कॉन्टिन्यूअस में आया, अभी तक का रिकॉर्ड तो यही है और आगे भी नहीं आएगा। तो इंडिविजुअल सीरीज की बात करते हैं। मान लो मेरे पास नंबर है x बराबर दस, बीस, तीस और चालीस, ठीक है। अब मैं इसका मीन निकालूंगा तो टोटल करूंगा बेटा, इसको कर लो, कितना आया?
मैं बार बार डेटा यही ले रहा हूं आपको हर क्वेश्चन में। कितना आ गया? मीन ट्वेंटी फाइव आ गया। मीडियन में हमने क्या किया था, हर एक नंबर में से क्या घटाया था, मीन घटाया था बेटा, वहां मोड लगाया था, यहां मोड नहीं लगाना, यहां घटा करके उसका क्या करना है, स्क्वायर करना। वहां मोड लगाते हैं, यहां पे क्या करना है, स्क्वायर करना, बस इतना फर्क है। अब दस में से पंद्रह गया, कितना बचा, माइनस सॉरी पच्चीस, माइनस पंद्रह बचा, माइनस पंद्रह का स्क्वायर पंद्रह इंटू पंद्रह कितना हो गया, दो सौ पच्चीस। बात समझ में आ रही है? अब बीस में से पच्चीस गया, पांच, पांच का स्क्वायर, तीस में से पच्चीस गया, पांच, पांच का स्क्वायर, चालीस में पच्चीस गया, पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ, टोटल मार दो
पाँच सौ पाँच सौ आएगा।
पांच सौ आ गया बेटा। देखो कुछ खास फर्क नहीं है, वहां पे हमने मोड लगा दिया, यहाँ पे क्या हमने स्क्वायर करा, डेफिनेशन में लिखा हुआ स्क्वायर रूट लिखा हुआ है ना, देखो डेफिनेशन में लिखो आप Square root.
Yes sir.
अब हम करेंगे इसका रूट निकालेंगे, तो एस डी इक्वल टू आएगा रूट में x minus x बार का अपॉन में n, upon में n। तो ये स्क्वायर कितना आया था, n कितने, एक दो तीन चार, तो ये कितना आ गया एक सौ पच्चीस का रूट ग्यारह पॉइंट
ग्यारह पॉइंट एक एक आठ।
एक आठ मतलब वन एट मतलब। तो ये थी हमारी इंडिविजुअल सीरीज, किसकी, स्टैंडर्ड डेविएशन की। देखिए बिल्कुल सेम है, वहां पे मोड लगा रहे थे, यहां पे स्क्वायर करना बस आपको, और उसका रूट निकाल देना है। ये इसका था एक फॉर्मूला, ठीक है बेटा। एक फॉर्म इसको एक और तरीके से कर सकते हैं, उतार लो बता दूंगा। ये देखिए जो मैंने अभी आपको करा वो ये था था ना, यही तो करवाया आपको अभी, कि हर एक नंबर में से मीन घटाइए, उसका स्क्वायर कीजिए।
हाँ जी, चलिए अब एक बात बताइए, एक क्वेश्चन दिख रहा है आपको, क्या निकालना है? वो बात की बात है, क्या निकालना है? एस डी। तो आप क्या करोगे, पहले क्या लिखोगे? एक्स बराबर पांच आठ नौ दो छह, इनका टोटल करोगे बेटा, बताओ टोटल कितना है?
Thirty. Thirty.
Thirty है यही। फिर मीन निकालो, थर्टी बटे में कितने नंबर हैं? एक दो तीन चार पाँच, कितना आ गया? छह आ गया मीन। आप क्या करोगे? एक्स माइनस मीन का स्क्वायर करो, स्क्वायर भी तो करना है। ये कितना आएगा? ये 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 टोटल फोर्टी टू आ गया, फोर्टी टू आया,
तो थर्टी है।
थर्टी आया पक्का।
हाँ।
अरे थर्टी आया तो क्या आएगा? एस डी क्या आएगा?
थर्टी।
रूट थर्टी अपॉन में कितना था? पांच, तो एस डी कितना हो गया? रूट सिक्स, एस डी आ गया रूट
Two point four four
ग्यारह रूट सिक्स, यही तो आ रहा है बेटा टू पॉइंट। ये क्या निकल गया हमारा? एस डी आ गया रूट सिक्स। अगर गलती से वो आपको कहता है वेरिएंस निकालो, क्या निकालो? वेरिएंस निकालो, तो वेरिएंस होता है एस डी का स्क्वायर। क्या होता है? तो एस डी कितना आया था? स्क्वायर कितना आ जाएगा? ये वेरिएंस आ गया। जब भी आप एस डी निकालोगे उसका स्क्वायर कर दोगे तो क्या आ जाएगा? वेरिएंस। एस डी जो होता है वो होता, सॉरी वेरिएंस क्या होता है? एस डी का स्क्वायर होता है। अगर आपको निकालना है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, क्या निकालना है? कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, तो इसका फॉर्मूला होता है S D upon mean into hundred. अब एस डी कितना आया था आपका? रूट सिक्स, रूट सिक्स मतलब two point four five. Mean कितना आया था आपका? सिक्स आया था, इंटू हंड्रेड कितना आया coefficient of variance? Forty point eight three.
eight three.
जरा चेक करें क्या आंसर आ रहा है भाई साहब हमारा। ओ वो कहाँ भग रहा है, कहाँ गया? यही था कुछ।
यही तो आ रहा है, तो उतार सकते हो आप लोग कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस को भी। तो एस डी का फॉर्मूला बहुत आसान है। और दोस्तों मैं आपको एक ही एडवाइस दूंगा कि ज्यादा दिमाग कॉन्टिन्यूस में नहीं लगाना, क्योंकि आता ही नहीं है।
तो क्वेश्चन
क्वेश्चन दिखाइएगा, ये लो जी दिखा दिया, अब आंसर नहीं दिखाऊं? अच्छा जी, अच्छा
समझे।
अच्छा, आंसर दिखाऊं बेटा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एस डी इसके अंदर, उसमें मीन, इसमें एस डी। देखिए ये चैप्टर और टी वी एम सबसे बड़े चैप्टर है पूरी maths के अंदर, और सबसे नंबर की भी यही है। इन दोनों में टाइम बहुत लगता है और इन दोनों को ही खूब खूब घोटना हमने, इन दोनों को और कोड वो जो एल आर है, बस पास। बाकी चैप्टर की तो बात ही नहीं कर रहा मैं।
इन दोनों को, और वो मेरी जिम्मेदारी, मैं टी वी एम करा ही रहा हूं आपको रेगुलर, इसके बाद यही लग जाऊंगा दोबारा से, तो कोशिश करूंगा कि तुम्हें कुछ चैप्टर तो आपके टिप्स पे रट जाए एकदम।
सर ये कराना है, कब तक हो जाएगा?
जब भी खत्म हो जाए, कल परसों तरसों,
तो उसके बाद क्या कराएंगे?
उसके बाद नया चैप्टर कराऊंगा इसमें, और टी वी एम करा दूंगा, फिर टी वी एम कराऊंगा, फिर ये रिवीजन कर शुरू कर दूंगा उसमें, भूल नहीं दूंगा तुम्हें जरूर। मुझे लगता है कि मैं स्लो करा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बार बार करा रहा हूँ जैसे आप भूलो नहीं, क्योंकि क्या होता है पढ़ गए फिर भूल जाओ, क्या फायदा उससे यार। तो रिवीजन is very important. चलिए, मेरा टारगेट कोर्स पूरा करानी है, मेरा टारगेट जो कराऊं सॉलिड कराना है आपको, और कोर्स तो मैं करा ही देता हूँ, उसकी टेंशन ही नहीं होती कभी भी। चलिए जी, हो गया ये। अब बेटा एस डी निकालने का मैंने आपको फॉर्मूला बताया, एस डी के क्वेश्चन भी आपने दो कर लिए। अब बेटा एस डी निकालेंगे एक तरीका और होता है जो कभी कभी एग्जाम में आ जाता है और बच्चा थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, मैं बताता हूँ। जैसे मान लो यही क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन क्या था, डेटा क्या था इसका बताना एक बार, एक्स क्या था,
Five eight nine two six.
Nine to six, ये था ना बेटा। तो आप ना पहले आप क्या करोगे, इसका टोटल करो, कितना आया, थर्टी आया, फिर मीन निकाल लो, थर्टी बाय कितने नंबर है, फाइव, कितने आ गए, सिक्स आ गया मीन। अब ना आपको क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है, एक्स का, एक्स का स्क्वायर करोगे पांच का कितना होता है, आठ का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर, ऐड करो कितना है, ठीक है। अब हमारा एस निकालने का फॉर्मूला ये भी होता है जो कभी कभी यूज भी हो जाता है, सिग्मा एक्स स्क्वायर अपॉन में एन माइनस मीन का होल स्क्वायर, मीन का। अब सिग्मा एक्स स्क्वायर कितना देखा है, एन कितने नंबर हैं, पांच ही तो थे भाई, मेरे ख्याल से यही थे, माइनस मीन कितना है, ये काटो कितना है, रूट, पहले भी तो यही आया था रूट सिक्स एस डी, अरे एस डी रूट सिक्स तो आ रहा था, से भी आ रहा था ना, तो इसका मतलब एस डी के दो फॉर्मूले हो गए इंडिविजुअल में, एक तो वो हो गया एक ही हो गया, और दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है।
आप चाहे किसी भी फॉर्मूले से कर दो आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन कई बार ना स्क्वायर ऑफ the observation दिया होता है तब हमें यहां पे ये यूज करना पड़ जाता है। स्क्वायर ऑफ the observation दिया होता है तब इसको हमें यूज करना पड़ जाता है। तो प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा, दो फॉर्मूले एस डी के हो गए इंडिविजुअल के अंदर, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कह सकते हो इसको। वो डायरेक्ट है, ये क्या है, इनडायरेक्ट है। बस ये समझ सकते हो आप, अगर आपको सिंपल सी लैंग्वेज में समझना है तो। <clears throat> जिंदगी है भाई साहब, पता नहीं कहाँ ले जाएगी। जब आप उतार लो बता देना बेटा कि मैंने उतार लिया है, ठीक है। चालीस पॉइंट, ठीक है बेटा। तो क्या आपको एस डी के दोनों फॉर्मूले बात क्लियर हो गई बेटा, कैसे सॉल्व करने हैं? किताब वाले ने इस फॉर्मूले को सॉल्व किया हुआ था, आप चाहो तो देख सकते हो किताब वाले को कि देखिए उसने ये लगा रखा था ना, ये जो था दो सौ बटे तीस। मैं आपको एक बार बता रहा हूं, दोबारा नहीं तिबारा बता रहा हूं, कभी भी एस डी का क्वेश्चन आज तक का इतिहास रहा है ना तो कॉन्टिन्यूस में आया ना डिस्क्रीट में आया, कभी नहीं आया। किस में आया? इंडिविजुअल में आया। बाकी इच्छा आपकी है, ठीक है, वो इच्छा आपकी है। मेरा काम है आपको सही राह दिखाना कि भाई जो चीज़ आती है उस पर ज़्यादा रिलेवेंट करना है, जो चीज़ नहीं आती तो टाइम वेस्ट नहीं करना है। मेरा तो यही टारगेट है, बाकी चॉइस is yours. बच्चे कहते हैं अरे सर वो भी, अरे भाई साहब किताब में तो हजारों चीज़ें हैं, रेलिवेंट क्या है हमारे लिए वो तो बात करो। अगर किताब ही पढ़नी होती तो सर के पास क्यों जाते, हमें क्या पता क्या रेलिवेंट है क्या रेलिवेंट नहीं है। मेरी बात समझ रहे हो? अगर एज ए स्टूडेंट अगर आपको मैं गाइड करूं कि बेटा किताब है वो सब आएगा, ये सब आता है, ऐसा कभी हुआ आज तक एग्जाम में सब आ गया है? आता तो लिमिटेड है ना, लेकिन उसमें से भी वो टॉपिक आते हैं जो रेलिवेंट टॉपिक होते हैं। किताब तो हमेशा मोटी की जाती है ना, किताब में तो पांच हजार क्वेश्चन है, पांच हजार क्वेश्चन कोई ना आए maths के हुए आएंगे तो सौ ही क्वेश्चन, लेकिन रेलिवेंट क्या चीज है, ठीक है। तो इंडिविजुअल पे फोकस करना है, चाहे डिस्क्रीट आए ना आए, छोड़ देना, प्रैक्टिस भी मत करना। मैं तो कह रहा हूँ बस मैं करा रहा हूँ क्वेश्चन, लेकिन प्रैक्टिस भी मत करना, मेरा मेरी एडवाइस है, टाइम वेस्ट करके क्या फायदा मेरे को। चलिए, कोई इतना ओपन नहीं कहता, मैं खुद कहता हूँ कि मैं चैलेंज करता हूँ ये चीज नहीं आएगी, लेकिन बाकी लोग तो नहीं नहीं कर ले भाई सब आएगा। अरे सब तब कैसे आ जाएगा यार, कैसी बातें कर रहे हो, ऑब्जेक्टिव पेपर है, ऑब्जेक्टिव पेपर के हिसाब से तो पढ़ाएंगे हम सब, तो उसमें आता है जो सब्जेक्टिव होता है कि भाई चलो कॉन्टिन्यूस भी आ जाएगी, डिस्क्रीट भी आ जाएगा पेपर, चार नंबर का भी क्वेश्चन आ जाएगा, पांच नंबर, यहाँ चार नंबर क्वेश्चन आता ही नहीं है, तो हम करेंगे कैसे? अगर ऐसे करें तो टीचर भी सॉल्व नहीं कर पाएगा इतनी जल्दी। तो, तो चलिए मैं करा रहा हूँ डिस्क्रीट क्वेश्चन, बट आपको रेलिवेंट नहीं है। चलिए हमारे पास x है और f है, दस बीस तीस चालीस, इसका टोटल कितना है बेटा? यहाँ वन टू थ्री फोर, ठीक। सबसे पहले आपने निकालना है एफ एक्स, मतलब एफ एक्स से निकलेगा मीन, दस एकम ये फोर्टी, ये नाइन्टी, ये वन सिक्सटी, that is कितना हो गया थ्री हंड्रेड। मीन निकाल लो, ये टोटल कितना है दस है, मीन निकालो क्या होता है sigma F X upon sigma F, तीन सौ अपॉन में दस, ठीक है। अब वही column x minus x bar का, भाई हर नंबर में से पहले मीन घटाओ, जैसे दस में से ये तीस गया, कितना बचा ट्वेंटी का स्क्वायर चार सौ, बीस में से थर्टी का क्या टेन, टेन का स्क्वायर ये जीरो।
चार सौ।
क्या आपको मेरी बातें समझ में आ रही हैं? कंफर्म्ड। अब एफ की मल्टीप्लाई से F x minus x bar का, अब आप समझ गए हो सर क्यों मना करते हैं, F x minus x bar का स्क्वायर, एफ से बढ़े और आ भी गया तो आपके पांच मिनट खा जाएगा आपके, ये उतने में दस क्वेश्चन छूट जाएंगे आपके।
कितना हो गया? हजार हो गया बेटा। अब निकालेंगे S D, S D root sigma x minus x bar का whole square upon sigma F. तो ये एक हजार अपॉन में एफ कितना है दस। वो तो डेटा मैंने आसान ले लिए इसलिए आपको ये क्वेश्चन आसान पड़ गई, अगर डेटा होते तो क्वेश्चन लंबी पड़ जाती। तो ये आपका एस डी हो गया। रोज प्रैक्टिस कर रहे हो ना बेटा घर पे? गुड। बड़ा मुश्किल काम है पढ़ाई करना, खासकर सीए की है।
तो टाइम मैनेज नहीं हो पाता।
अभी भी नहीं हो पाता। दो दो सब्जेक्ट पढ़े करो डेली, जैसे दो आज दो पढ़ ले, कल दो पढ़ ले, बस हो गया। दो सब्जेक्ट तो पढ़ सकते हो ना एक दिन में आप लोग। देखो law आप पढ़ते नहीं हो,
नहीं सर, पढ़ना है।
ठीक है, maths और अकाउंट ज्यादा प्रैक्टिस करते हो बस। इको सौतेली बहन है, कभी कभी पढ़ते हो, कह रहे पढ़ते नहीं है,
तो ये दो ही चैप्टर हुए एक में।
कोई दिक्कत नहीं, इको में तो इजी है तो हो जाएगा आराम से। समस्या तो दो ही सब्जेक्ट में, मैं तो लो
अलग
ये हंड्रेड बचा ना, हंड्रेड का स्क्रू निकाल दिया, रिटर्न आ गया। हाँ जी बच्चों चलिए, किसी को कुछ पूछना है बेटा? तो एस डी आपको मैंने डिस्क्रीट में करा दिया, एस डी मैंने आपको इंडिविजुअल। कॉन्टिन्यूअस में तो भाई साहब हाथ भी मत लगाना आप, आपके लिए नुकसानदायक चीज है। करा भी दूंगा मैं, मैं तो टीचर हूं, मैं तो सब आता है भाई, लेकिन आपके लिए रेलिवेंट क्या है उसको कोई नहीं बताता है। टीचर सोचता है जितना ब्रिलियंट मैं हूं ना उतना ब्रिलियंट बच्चा भी है। मुझसे कई बार ये कहते हैं अरे सर ये भी पढ़ा दे करो, मैंने कहा भाई साहब पढ़ा तो सब दूंगा, उसको समझ में आएगा तो पढ़ा दूं ना, उसके पेपर में भी नहीं आएगा वो गाली और बकेगा कल साला फालतू पढ़ा दिया, आता होता तो है नहीं है।
एक शीट मिलेगी।
सिंपल सा लॉजिक है ना भाई। टीचर अपनी इंटेलिजेंस शो कर रहा है, अब बच्चा यहां अपना कह रहा है क्या चाह रहे हो आप, ये भी बता दो वही बता दो, बता तो सब देंगे उसे, ठीक है, उसके लिए रेलिवेंट क्या है। और आजकल तो बच्चा स्मार्ट हो गया है, दस मिनट की वीडियो दो मिनट की रील देखता है, एक सेकंड एक साठ सेकंड की रील देखता है। कौन बच्चा दो मिनट की वीडियो देखेगा भाई? रील देखता है ना, तो काहे को अपना उस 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 इंटेलिजेंस को, काहे की इंटेलिजेंसी। आजकल टेस्ट मैच का जमाना गया, आजकल टी ट्वेंटी का जमाना है, ठीक है। तो आजकल टेस्ट मैच वाली बात करोगे तो बच्चा आपको रिजेक्ट कर देगा। वो ये नहीं कहता कि कितना ब्रिलियंट है, वो कहता है मुझे क्या करना ब्रिलियंट का, मुझे एग्जाम क्लियर करवा दे बस, तू अपने पास रख अपनी नॉलेज भाई, मुझे पास कैसे कराएगा ये बता दे बस। भाई मेरी तो फंडा यही कहता है बच्चों की मेंटेलिटी है कि पास हो जाओ बस की तरह से, ज्ञान बाद में ले लूंगा मैं, पहले पढ़ तो पास हो जाऊं, ठीक है। चलिए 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 <clears throat> तो हम लोगों ने एस डी की बात कर ली। अब बेटा सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ रहा है एस डी में, जो icai का चाहिए है, S D of n natural number, S D of n number लिख दो, S D of n number, natural, वो भी नेचुरल में जानते क्या होते हैं, वन से लेके जितने भी सारे नेचुरल ही हैं, one two three five six, लेकिन लगातार होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो इसका छोटा सा फॉर्मूला बनाया है, n square minus one upon twelve का root, n square minus one upon का, ठीक है, राइट। अब मान लो मेरे पास नंबर है x बराबर one two three four five six seven eight nine, इनका एस डी निकालना है, तो मैं क्या करूं, पहले इन सबका मीन निकालूंगा, फिर मैं घटाऊंगा, नहीं, ये कितने नंबर है टोटल, तो बस यहां लिखो नाइन का square minus one upon twelve, eighty one minus one upon twelve, कितना आ गया एट्टी अपॉन ट्वेल्व का रूट कितना आ गया
Six point six nine point
root, ये कितना है डिवाइड करके सिक्स सेवन आ गया, इसका रूट निकाल दो,
two point five eight two point five eight.
निकल गया ना बेटा, बड़े कॉलम बनाने की जरूरत नहीं है। तो ये देखी ना icai, नेचुरल नंबर दे देगी आपको, पूछेगी भाई फॉर्मूला बताओ कैसे बनाएंगे नेचुरल नंबर की एस डी, इनमें से एक चीज गायब कर दे दूसरी दे देगी। तो icai भी तो थोड़ी समझदार तो है ही। icai दस क्वेश्चन से ज्यादा टफ नहीं देती कभी भी, नब्बे क्वेश्चन आसानी देती है। ठीक है, हमें दस नहीं लाए नब्बे लाने के, हम हमें क्या दिक्कत है, हम नहीं लाएंगे सौ नंबर, नब्बे आ जाए तब भी पास हो जाएगा हम। लेकिन वो दस के चक्कर में हम इरिटेट हो जाएंगे, ज्यादा टफ पढ़ा दो तो क्लास के बाद ऐसा अली maths समझ में तो आते नहीं, अली सर को बदल दो यार, अली सर तो पता नहीं कौन कौन से फॉर्मूले से कराते हैं, अली maths समझ में आई नहीं इलेवन ट्वेल्व में, यहाँ और समझ में नहीं आ रही, तो law के साथ अली सर का भी लपेट दिया। नहीं तो भाई मैं ऐसी गलती क्यों करूंगी जो आपको नुकसान दे और मुझे नुकसान दे, मैं तो वो करूंगा जो आपको फायदा मुझे फायदा दे। तो नेचुरल नंबर को जब भी एस डी निकालना हो तो n square minus one upon twelve कर दो। तो इससे बेटा कोई भी नेचुरल, अगर दस हो तो दस, जितने भी नंबर्स हो उतनी वैल्यू पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा, चलो अब हम बात करते हैं नेचुरल नंबर की बात भी हो गई। अब आता है <clears throat> ये देखो, ये रहा फार्मूला जो हम बता रहे थे आपको, है ना, n square minus one upon twelve. अब लिखिए S D of two number A and B. अगर आपके पास दो नंबर दे रखे होते हैं तो एस डी क्या होता है, एस डी क्या होता है दो नंबर का एस डी। चलिए ठीक है, पहले एस डी से पहले को बताइए, अगर आपको दो नंबर दे रखे हैं, कोई भी दो नंबर, इनकी रेंज क्या होती है?
Sir highest value, अगर दो वैल्यू है तो दोनों का डिफरेंस, भाई बड़ी वैल्यू मान लो बड़ी वैल्यू बी है तो रेंज क्या होगा, यही तो होगा। अब एस डी क्या होता है, अगर दो नंबर दे रखे हैं तो दोनों का डिफरेंस उसका मॉडुलस डिवाइड बाय टू, बस। अब यहां से कॉन्सेप्ट निकल के आया जो पेपर में हर बार आया, range S D equal to half of range. अगर आप ध्यान से देखो तो एस डी जो है वो रेंज का हाफ होता है दो नंबर का। अब यहीं से तो क्वेश्चन पूछता है icai, और हम लगे थे बड़े बड़े क्वेश्चन सॉल्व करने में, छोटे छोटे को भूल जाते हैं और जो पेपर में आते हैं हमारा फोकस बड़ों के चक्कर में छोटे पे छूट जाता है। आपने कभी देखा होगा लाइफ के अंदर कि कई बार कोई प्रॉब्लम हो जाती है और हम लोग उस प्रॉब्लम को लेकर टेंशन में बैठे होते हैं, दिन भर उसको लेकर टेंशन में होते हैं, हमारे साथ क्या होगा क्या होगा क्या होगा, उस चक्कर में रात भर हम सोते भी नहीं है। और जब वो प्रॉब्लम सॉल्व होती है ना, अबे यार कुछ भी नहीं हुआ यार, मैं तो इतना घबरा रहा था फालतू में, मैं रात भर नहीं सोया इसके चक्कर में। ऐसा होता ही नहीं होता कई बार लाइफ में, हमेशा होता है। हम स्ट्रेस डाल लेते हैं, हम फ्यूचर का सोच सोच के स्ट्रेस लेते हैं, बदलता हमारे सर में दर्द हो गया, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बहुत छोटा होता होता है और कुछ इतना इंपैक्ट भी नहीं होता उसका। अरे यार कुछ भी नहीं कहा सर ने तो यार, ये मम्मी ने कुछ भी नहीं कहा यार, मैं तो फालतू में टेंशन ले रहा था। ऐसी चीजें होती हैं, यही स्टडी में होता है। एक बंदा मिलेगा बाहर आपको, अब यार मैं तीन बार फेल हो गया, अब बंदा तुम नीचे उतरते डिमोटिवेट हो गए, यार ये तीन बार फेल हो गया साला मेरा क्या होगा, आप डिमोटिवेट हो गए, नहीं होता ऐसा। और एक बंदा ये बोल दे एक टीचर के बारे में नेगेटिव, तो तुम भी थॉट्स बना दो उसके नेगेटिव, यार ये टीचर ना सच में सही है, मतलब क्या चाहते हो यार अपने आप से, उसकी थॉट्स अलग तुम्हारे थॉट्स अलग, क्यों उससे अपने आप को कंपेयर कर रहे हो।
एक बच्चा बोल दे उसकी, किसी का छोटा सा भी नेगेटिव पॉइंट बोल दे, बच्चे के थॉट्स वहीं घूमेगा, उसने मुझे ऐसा बोला था यार। अरे अपने आप तो जज कर भाई, कौन सही कौन गलत, तुझे बुद्धि दी है ऊपर वाले ने। ऐसा होता ही नहीं होता। हम बहुत जल्दी अपने सीनियर्स, अपने दोस्तों की बात मान लेते हैं। इतनी जल्दी विश्वास मत करो, चीजों को पहले देखो परखो, तब जाके उस पर अप्लाई करो। लोग तो मोदी जी को भी गाली बकते हैं, लोग तो अब्दुल कलाम जी को भी गाली बकते हैं, लोग तो राम जी को भी करते हैं, अल्लाह को भी गाली बकते हैं। क्या क्या वो गलत है सही है, आप बता दो आप। लोग तो एक जेन्युइन आदमी होगा उसको भी कहेंगे साला पागल आदमी है यार, इतना शरीफ भी नहीं होने दुनिया में। और एक गुंडा होगा, अबे ये साला पागल आदमी है, गुंडा है। मतलब किस क्या चाहते हो आप? कोई बहुत ज्यादा हेल्थी है तो बहुत ज्यादा मोटा है यार ये, कोई पतला तो बहुत पतला। अबे क्या चाहते हो भाई बता दो एक बार। तो ना तो जीने देंगे पब्लिक, ना मरने देगी। तो प्लीज अपने आप पे अपने आप पे विश्वास करो, अपने माइंड से सही सही गलत का फैसला लो। एडवाइस देना गलत नहीं है, लेकिन अपना जजमेंट भी एक जरूरी होता है, उस बात को फोकस करो। मेरी बात आप नहीं, आज लाइफ में हमेशा काम आएगी आप अगर इसको अप्लाई करोगे तो, क्योंकि हम किसी के बारे में गलत धारणा नहीं बना सकते जब तक हम उस चीज को परख नहीं लेते। ठीक है, कई बार क्या होता है लोग गलत बोलते हैं लेकिन वो इंसान इतना गलत नहीं होता, और कई बार सही बोलते हो गलत निकल जाता है। तो कुछ भी धारणा नहीं करनी चाहिए किसी एक की बात पे। कि लाइफ में बता रहा हूं मैं आपको कि लोग क्या करते हैं आजकल, भड़का देते हैं दूसरे के खिलाफ, चाहे बात ऐसी होती भी नहीं है, हम माइंड में सेट करते हैं अच्छा भाई साहब बोला होगा उसने, वो ऐसी बंदा है यार, बेचारा को दो चार गाली बक देते हैं, बेचारा कुछ बोला भी ना हो, ये झूठ बोल रहा है बंदा तब भी। तो थोड़ी सी बातें हैं, मेरी इस बात को अप्लाई करेगा। प्रोफेशनल कोर्स में भी यही है कि बंदों की मेंटलिटी, ये चैप्टर टफ है तो अब वो टफ बोल देगा ना, तो आपका माइंड वहीं पे क्लिक कर जाएगा, टफ है यार मैं समझूंगा नहीं, मैं छोड़ के जाऊंगा, मैं छोड़ के जाऊंगा, तब आप पढ़ोगे भी नहीं उसको। और कितना भी आसान हो आप नहीं करोगे, नहीं यार उसने बोला टफ है तो मेरी समझ में इसलिए नहीं आ रहा है, आपने धारणा बना ली। तो प्लीज इसको मत करना। तो बेटा ये दो टॉपिक लिख लिया बेटा आप लोगों ने,
Yes sir.
Right now पक्का? चलो, तो हमारा सबसे पहली बात था एस डी कर लेना, उसके बाद उसके बाद हम बात करते हैं एस डी कर लिया हम लोगों ने, रेंज बता दिया। अब आपको मैं बताता हूं वेरिएंस, तो मैंने बता दिया क्या होता है एस डी का। अच्छा, इसमें एक बात आई बेटा जो क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है, मैंने अभी आपको एक वर्ड बताया था कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस। वेरिएंस क्या था? एस डी का स्क्वायर। अब तक कोएफिशिएंट क्या था फॉर्मूला इसका? S D upon mean into hundred. अब आपने मुझसे ये नहीं पूछा सर कि सर एस डी तो हमने निकाल लिया, ये कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस जो है ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन है कहां पे यूज होता है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कब निकाला जाता है, कब इसकी जरूरत पड़ती है।
एस डी होता है डिफरेंस निकालने का, पता चल जाएगा भाई कौन सा डेटा कितनी दूर है, ठीक है। लेकिन वेरिएंस कहां निकाला जाता है? S D of sorry coefficient of variance कहां पे निकाला जाता है? आपकी रियल लाइफ की बात है, बता दूंगा, आपके रियल लाइफ में रोज यूज करते हो इस चीज को। अच्छा, आपके दो तरह के दोस्त होते हैं, एक पे आप ज्यादा विश्वास करते हो, एक की बात तो विश्वास नहीं करते हो, ये साला ये तो झूठ बोलता रहता है, इसका भरोसा नहीं है। एक थोड़ा अच्छा होता है, क्या कहता है यार ये बंदा सही बोलता है, ये सही है, इसकी बात पे मैं विश्वास, ऐसे होता ही नहीं होता। आप कैसे जज करते हो? सर मैं उसके साथ रहता हूं, उसकी बातों को देखता हूं दिन भर, पचास झूठ बोलता है वो वाला, उसकी बात पे कौन विश्वास करेगा? ये बंदा झूठ नहीं बोलता है, कभी कभी बोलता है लेकिन सही बोलता है, ऐसा बोलते हैं ना हम लोग। अब कोएफिशिएंट वेरिएंस अभी आप लोग देखिए, ये ना हर जगह यूज होता है जहां पर ये पता लगाया जा सके कि कौन सी चीज कंसिस्टेंट है और कौन सी चीज इनकंसिस्टेंट है, मतलब कौन बच्चा क्लास में रेगुलर है और कौन बच्चा क्लास में रेगुलर नहीं है, उसका पता लगाने के लिए क्या यूज करेंगे? Coefficient of variance. या फिर कोई बैट्समैन ऐसा होता है जो एक मैच में रन मारता है और दस मैच में फ्लॉप रहता है, और कोई ऐसा बैट्समैन होता है जो हर मैच में रन कुछ ना कुछ मारता रहता है, तो कहते हैं ये प्लेयर की परफॉर्मेंस क्या है? कंसिस्टेंस है, और इस परफॉर्मेंस का कंसिस्टेंस नहीं है। वो कैसे पता लगाया? कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस से। आप शेयर मार्केट में जाते हैं, शेयर मार्केट आपको नहीं पता होगा, कम ही लोगों को पता होगा, तो वहां शेयर के प्राइस बहुत ज्यादा अप और डाउन होते हैं। एक कुछ ऐसे शेयर्स हैं जिनके प्राइस में ज्यादा चेंजेस, वो उनकी परफॉर्मेंस बदलता है, वो क्या निकालते हैं? Coefficient of variance. इसका मतलब जब कभी भी कंसिस्टेंसी का पता लगाना हो तो क्या यूज करना है बेटा आपको? कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, कि कौन सी चीज कंसिस्टेंट है और कौन सी चीज इन, जिसका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कम होगा, जिसका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कम होगा वो ज्यादा कंसिस्टेंस होगी, और जिसका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस ज्यादा होगा वो इनकंसिस्टेंट होगी। क्या मेरी बात समझ में आई? जिसका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कम होगा वो क्या होगी? कंसिस्टेंट ज्यादा होगी, और जिसका ज्यादा होगा वो इनकंसिस्टेंट। वेरिएंस का होता है डिफरेंस, कि उनमें ज्यादा डिफरेंस आता है, ठीक है। तो डिफरेंस जितना कम होगा उतना ज्यादा कंसिस्टेंट कहलाती है। बात समझ में आ गई? अब एक क्वेश्चन मैं करा रहा हूं आपको, एक एग्जांपल इस किताब का, तब आपको पता चलेगा कैसे कहना चाह रहे हैं सर। ठीक है जी दोस्तों, क्या आप लोगों ने लिख लिया बेटा ये? अब देखिए, यहां पे एक एग्जांपल है fourteen point two one six, दिख रहा है बेटा आपको या नहीं दिख रहा? बोलो बेटा। तो चलिए इस पे जाते हैं हम लोग। ये एग्जांपल है, ठीक है। पहला question, the mean and standard deviation of the salary of two, आपके सामने दो फैक्ट्री है, कौन कौन सी फैक्ट्री है? फैक्ट्री ए और फैक्ट्री बी। क्या दिया है इसकी? मीन, ये मीन दे रखा है और ये क्या रखा है? एस दे रखा है। फाइंड the combined mean, पहले क्या निकालना है? कंबाइंड मीन निकालना है। तो कंबाइंड मीन का फॉर्मूला क्या होता है?
N one plus N two plus
N one X bar one, N two X bar two, N one plus N two. निकाल सकते हो बेटा? तो एन वन कितना है? तीस इंटू अड़तालीस सौ, बीस इंटू पांच हजार divide by N one plus N two, thirty plus twenty का रूट कितना हो जाएगा?
Sixty nine point eight five.
Eight five. क्या आप सभी का कंबाइंड मीन यही आ रहा है बेटा?
Sir ये रूट तो आता नहीं कंबाइन में।
ओह क्या हो गया, मैं दिमाग खराब, ये रूट क्यों लगा दिया मैंने, मेरा दिमाग थोड़ा सा उसमें चल गया। कितना आया?
Four eight eight.
Four eight eight zero. Thank you बेटा, मेरा ध्यान ही नहीं जाता उस पर, वैसे रूट चला दिया गलती से, यहाँ पे गलती से रूट चला दिया बेटा, सॉरी सॉरी, गलती से रूट चला दिया था बेटा, वो ध्यान था ना एस डी में चले जा रहा था आज। तो कंबाइंड मीन निकाल दिया बेटा आप लोगों ने। अब कंबाइंड मीन निकालने के बाद नीचे क्या लिखा हुआ है? Examine which factory has more, यही तो है। तो पहले निकालेंगे कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस किसका? ए का। क्या फॉर्मूला होता है उसका? S D upon mean into hundred. तो पहले का एस डी कितना है? दस, मीन कितना है? Four eight double, कितना है ये?
Zero point two zero.
Zero point two zero. आप निकालें कॉफिशिएंट ऑफ वेरिएंस किसका? बी का। बी का एस डी कितनी है? बारह, बीस into hundred,
Zero point two four.
zero point two four. कौन सी वैल्यू कम है? ए। तो ए क्या हो गया? More consistent as compare to B. जिसका कॉफिशिएंट ऑफ वेरिएंस कम होगा वही क्या होगा? मोर कंसिस्टेंट होगा। क्या मेरी बात थोड़ी बहुत समझ में आई? चलो, आपसे ज्यादा इंटेलिजेंट बच्चा कोई नहीं है।
सिक्सटी आ रहा सर बी का।
बी का सिक्सटी आ रहा है
यस सर, साठ।
तो या मीन तो मैंने सॉरी ये यार क्या हो गया मेरी आज ना सच में तबीयत ठीक नहीं है।
Sir पाँच
पांच हजार आ गया आज लगता है सर दर्द हो रहा है कुछ। मीन तो बेटा पांच हजार है ना, मैंने वहां बीस लिख दिया। चलो बेटा ठीक है, अब आ रहा है जीरो पॉइंट टू फोर। चलो तो बताओ कौन सा मोर कंसिस्टेंट है? सर ए ज्यादा मोर कंसिस्टेंट है एज कंपेयर टू बी। ये रहा आपका, यही तो आए थे आपके, क्या लिखा है? Factory A has more consistent structure. ठीक है बेटा, राइट। चलो जी, अब बेटा थोड़ा सा एक कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट कई बार आ जाता है कंबाइंड एस डी का। ये थोड़ा सा मैं मान सकता हूं आपके थोड़ा सा भारी पड़ता है आपको, लेकिन करना तो है, थोड़ा सा भारी पड़ता है, तो प्लीज परेशान मत होइएगा, इतना टफ भी नहीं है, बट थोड़ा सा भारी तो है, थोड़ा सा हल्का, लिटिल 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 लिटिल। देखिए मैं एक मार्च का टेस्ट आपका अनाउंस कर दूं, डेट बता देता हूं। एक मार्च को आएगा सबसे पहले तो mathematics of finance, chapter number four, mathematics of finance. उसके बाद आएगा चैप्टर नंबर फोर्टीन जो हम कर रहे हैं, और थर्ड आएगा चैप्टर नंबर एटीन जो अभी किया नहीं है, करेंगे, इंडेक्स नंबर। ये तीन टेस्ट में आएंगे कब? एक मार्च को, एक मार्च को।
ये भी
ये एक मार्च का टेस्ट है। पहले अभी एक मार्च पे फोकस कीजिए आप लोग, क्योंकि तीनों चैप्टर हमें पढ़ा देंगे। टीवीएम तो पढ़ा भी चुका है तो लिखवा और, और तब तक तो और रिवाइज हो जाएगा। इंडेक्स नंबर, मतलब ये इंडेक्स नंबर है और ये Central Tendency and Dispersion, ठीक है जी। ये आपके टेस्ट है एक मार्च को। चलिए आगे बढ़ जाएं। अब बेटा आता है combined S D, combined S D, combined S D. इसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, आपको समझने में दिक्कत होगी, कोई बात नहीं, लेकिन समझाएंगे जरूर आपको, अच्छे से फॉर्मूले बताएंगे आपको। कंबाइंड एसडी, तो टॉपिक का नाम लिख लीजिए क्या, कंबाइंड एसडी, कंबाइंड एसडी। चलो यहां समझाता हूं combined S D, combined combined S D क्या होता है, जब आपके पास एक से ज्यादा एसडी होगा <clears throat> तब कंबाइंड एसडी। तो एक तो होगा एसडी वन, एक क्या होगा, तो एसडी वन का स्क्वायर कर दो और एसडी टू का भी स्क्वायर, इन दोनों क्या कर दो। अब लेकिन इनके नंबर से भी मल्टीप्लाई करने हैं, एन वन कंबाइंड मीन की तरह से नहीं है ये भाई, कंबाइंड मीन में ये तो था बस, स्क्वायर नहीं था बस, लेकिन नीचे क्या करना है भाई, ये तो करना ही पड़ेगा। बट यहां पे एक चीज फालतू हो जाती है, D one plus D two, D one का स्क्वायर और एन वन एन टू। ये डी वन डी टू क्या है बताता हूं। डी वन डी टू होता है डिफरेंस, मैं बताता हूं। और भाई साहब इस पे लगा दो क्या, रूट, ये होता है।
S one S two D one D two, बस ये याद रखना आपको। और एन वन एन टू तो आएंगे इनके साथ, यही बताएंगे बेटा सब क्या है, चिंता ना करो, परेशान काहे हो रहे हो, इतना भी टफ नहीं है लेकिन बट कोई बात नहीं, लगता है थोड़ा लेंदी है ना। अब डी वन का मतलब क्या होता है? डी वन का मतलब आपने कंबाइंड मीन निकाला, उसमें से पहला वाला मीन घटा दिया, ये डी वन आ गया। डी टू क्या होता है? आपने कंबाइंड मीन निकाला, उसमें से दूसरा वाला मीन, बस ये डी वन डी टू हो गया। डी वन होता है डिफरेंस कंबाइंड मीन और सिंगल मीन का, मेरे ख्याल से तो यही होता है फार्मूला, मैंने तो यही सुना था, अब देखते हैं। <clears throat> ये देखिए ये रहा, यही तो है।
Yes sir.
अब क्वेश्चन कैसे आएगा देखो जी, क्वेश्चन भी आपके सामने है, परेशान होने की कोई जरूरत ही नहीं है। दिख रहा है आपको? बहुत आसान है, इससे आसान कोई क्वेश्चन ही नहीं है। क्या कह रहा है? एक group of sixty boys, sixty boys, तो एन वन कितना हो गया sixty. Mean and S D, तो इसका मीन कितना है, एक्स बार वन कितना हो गया सिक्सटी, और एस डी वन कितना हो गया two. The same figure group of forty girls, तो एन टू कितना हो गया, मीन कितना उनका forty five, S D two कितना है थ्री। क्या निकालना है? What is the mean and S D of the two group, दोनों ग्रुप का मीन। तो पहले कंबाइंड मीन निकाल दो। कंबाइंड मीन क्या होता है बेटा? एन वन ये फिफ्टी,
सर यहाँ पे फोर्टी
सही, अच्छा ये फोर्टी फाइव, सच में आता बैठेंगे। N two x bar two upon N one plus N two. तो एन वन कितने बेटा आपके सिक्सटी, एक्स बार वन कितने हैं फोर्टी, एन टू कितने आपके फोर्टी और fifty five upon sixty plus forty. Combined mean निकालो कितना है,
Forty nine.
आगे कंबाइंड मीन फोर्टी नाइन, ठीक है। कंबाइंड मीन निकालने का डी वन निकालो कम, तो डी वन इक्वल टू आएगा फोर्टी नाइन माइनस कितना था पहले वाला, तो फोर आएगा।
Forty five.
इसको चेक मत करो, बस डी टू निकालो। डी टू कितना है, कितना था fifty five, forty nine minus fifty five कितना आ गया, माइनस सिक्स। करो, अरे करो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने पहले लिखा हुआ है, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, क्योंकि स्क्वायर करने में दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे, क्योंकि स्क्वायर करने में तो दोनों पॉजिटिव होने, चाहे माइनस में लिखो चाहे प्लस में लिख लो,
सर हम फिफ्टी नाइन माइनस फोर्टी nine तब भी कोई परेशानी नहीं।
कोई परेशानी नहीं है भाई साहब, कतई कोई परेशानी नहीं है।
तीस।
क्या तीस?
पाँच सौ।
अच्छा आंसर निकाल लिया, वाह वाह, बहुत तेज आदमी है यार तुम। अब कंबाइंड एस डी का फॉर्म लगा दो भाई साहब।
तो अंडर रूट अंडर
एन वन कितना था हमारा सिक्सटी, एस डी वन कितना दो, दो का स्क्वायर चार, एन टू फोर्टी, ये तीन का स्क्वायर नौ, N one sixty, D one कितना आया था
sixteen into sixteen.
sixteen, N two forty, D two
छत्तीस।
नौ आया था, कितना छह आया था ना, छत्तीस अपॉन सिक्सटी,
छह सौ चालीस।
ठीक है, का रूट। चलो सॉल्व कर दो सबको, सॉल्व करके कितना आया, अरे ये दो सौ चालीस आ रहा है ना, सॉल्व करो।
ये आ रहा है दो सौ चालीस, ये नौ चौक छत्तीस, ये सोलह चिंगा कितना होता है एक सौ बारह, सोलह छियानवे होता है, नहीं सॉरी
Five point four
सोलह जीरो जीरो कितना होता है नौ सौ साठ प्लस ये कितना होता है एक हजार चार सौ चालीस डिवाइड बाय सौ का रूट।
नौ सौ साठ एक हज़ार चार सौ चालीस चार सौ चालीस
चलो सॉल्व है
Five point four eight. Five point four eight.
five point
five point four eight. Tough नहीं है, थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, हाँ थोड़ा लेंदी है हल्का सा। <clears throat> तो अभी थोड़ी प्रॉपर्टीज रह गई है एस डी की और क्यू डी और रह गया बस, फिर आपका एक क्लास और लगेगी इसकी, मतलब अगली क्लास, तब इस चैप्टर का सारे कॉन्सेप्ट पूरे हो जाएंगे आपके, राइट। फिर पी वाई क्यू भी कराएंगे, जैसे उसका Central Tendency करा रहे हैं अभी, कुछ डाउट रहे होंगे वो कराने हैं अभी आपके, ठीक है। फिलहाल वेरी गुड बेटा पुष्कर भाई, वेरी गुड। हाँ जी बात समझ में आई बेटा, ये नहीं आई? तो हम लोगों ने आज जो कॉन्सेप्ट पढ़ा वो एस डी से रिलेटेड था, स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस के बारे में पढ़ाई करी आज।
अरे तो रूट भी तो वो रूट लगा हुआ है।
हाँ जी, अच्छा लास्ट क्लास में हम लोगों ने, चलो इसको पहले कंप्लीट करते हैं, वाइंड अप करते हैं, फिर बात करेंगे। हो गया बेटा ये बात? चलो टेस्ट आज नहीं है बेटा, टेस्ट की डेट बताया ना एक मार्च पंद्रह मार्च को ही होंगे अब टेस्ट। बेटा आप लोग के लिए सॉरी टू से, लेकिन जब मेरे पास मैनेजमेंट टेस्ट आ गया तो फिर वो सारे टेस्ट लूंगा ना।
सर हमारा ही फायदा है इसमें।
हाँ
सर accounts का भी नहीं होगा क्या सर?
पता नहीं, हो सकता उनका हो जाए, कोई बात नहीं, अच्छी मौका और मिल गया आपको पढ़ने का अच्छे से, अभी डाउट्स भी लेने का भी पंद्रह मार्च तक, एक मार्च तक तो बहुत सारा टाइम है आपको डाउट्स लेने का, इनको भी मौका मिल जाएगा, इन बच्चों को भी, ये भी तैयारी कर ही लेंगे पीछे का वाई जो इनका वो रह गया बैकअप। चलिए।